तो भारतीय जनता पार्टी के लिए कल का दिन काफी अहम है कि क्या कल इनके संसदीय बोर्ड की बैठक होगी, और अगर बैठक होगी तो क्या बैठक के बाद नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार के तौर पर बीजेपी में नामित किया जाएगा, क्या इसकी आधिकारिक घोषणा की जाएगी। चर्चा में मेरे साथ लगातार बने हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप सिंह, साथ ही साथ बीजेपी युवा मोर्चा के नेता दिनेश सिंह, और अब हमारे साथ हमारे विशेष संवाददाता विकास चंद्रा भी जुड़ रहे हैं न्यूज रूम से। सबसे पहले प्रदीप जी, आपसे जानना चाहेंगे, क्या जो स्थिति बीजेपी के अंदर बन रही है आप इसे खत्म होता देख रहे हैं या फिर कल का दिन भी उसी तरीके से बीत जाएगा जैसे पिछले कई दिन बीतते जा रहे हैं, नरेंद्र मोदी के नाम का औपचारिक ऐलान नहीं हो पा रहा है?
नहीं, मुझे लगता है कि एक तरह से गोवा में जो कुछ हुआ उसका उसका एक तरह से रिपीट होने जा रहा है, वही स्थिति दोहराने जा रही है। आडवाणी जी को मनाने की कोशिश हो रही है, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनाथ सिंह की कोशिश है कि किसी भी तरह से सर्वानुमति से ये फैसला हो, लोगों में संदेश जाए कि इस मुद्दे पर पार्टी पूरी तरह से एक मत है, एकजुट है।
जी।
लेकिन उसमें दिक्कत आ रही है। आडवा तीन लोगों का नाम विशेष रूप से इसमें चल रहा है, एक लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी और सुषमा स्वराज, कि ये तीन लोग मोदी की उम्मीदवारी के विरोध में हैं और इनका कहना है कि विधानसभा चुनाव के बाद इसकी घोषणा हो। तो इन तीन में से एक डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी के बारे में जो शाम तक की खबर है, उन्होंने ये हाँ स्पष्ट कर दिया है कि पार्टी जो फैसला लेगी वो उसके साथ होंगे।
जी, उन्होंने हाँ कह दी। जी।
सुषमा स्वराज कितनी दूर तक जाएंगी कहना मुश्किल है, लेकिन वो विरोध उन्होंने गोवा देखा है, उनको मालूम है कि क्या होने वाला है।
जी।
उनको अच्छी तरह से पता है कि अगर आडवाणी जी तैयार नहीं होते हैं मोदी के नाम पर, तब भी उनके नाम की घोषणा होगी, इसे और टाला नहीं जाएगा। ये पार्टी का मत है, ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक सेवक संघ का मत है और <clears throat> इस बारे में जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है पार्टी का, उसमें बहुमत की राय ये है।
जी।
तो इसलिए ये ये तो टलने वाला नहीं है। अब आडवाणी जी को तय करना है कि वो पार्टी इस मुद्दे पर पार्टी के साथ रहेंगे या पार्टी के विरोध में खड़े होंगे, क्योंकि ये जो तर्क है उनका या उनके उनके उनकी राय से राय का समर्थन करने वालों का कि विधानसभा चुनाव के बाद हो, क्योंकि विधान नहीं तो विधानसभा चुनाव में पोलराइजेशन हो जाएगा, मोदी मुद्दा बन जाएंगे, बाकी मुद्दे पीछे छूट जाएंगे, ये बेतुका तर्क है।
जी।
अगर इस तर्क को मान लिया जाए तो नरेंद्र मोदी को विधानसभा चुनाव के बाद भी प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं बनाया जाना चाहिए, क्योंकि तब तो लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी ही मुद्दा होंगे, तब तो और ज्यादा पोलराइजेशन होगा।
क्योंकि फिर बिल्कुल फिलहाल चार
तो जाहिर है कि आडवाणी जी ये तो नहीं कहना चाहते कि हमको विधानसभा चुनाव जीतना जरूरी है, लोकसभा चुनाव भले हार जाएं।
जी।
तो ये सिर्फ तर्क इसलिए है कि कम से कम दो तीन महीने के लिए और टाल दिया जाए इस मुद्दे को।
चलिए,
अगर विधानसभा चुनाव के बाद पार्टी अच्छी तरह से जीतती है, उसको कामयाबी मिलती है, तो कहा जा सकता है कि नरेंद्र मोदी के बिना हम जीत रहे हैं तो क्या ज़रूरत है बनाने की।
क्या जरूरत है प्रोजेक्ट करने की?
तो ये इस बात को पार्टी समझ रही है।
दिनेश जी, यहाँ पर जो स्थिति बन रही है, चार राज्यों में जो बड़े स्टेट हैं वहां पे विधानसभा चुनाव होने हैं। दिल्ली में आप काफी मजबूत स्थिति में इस बार दिख रहे हैं, छत्तीसगढ़ आपके पास है, मध्य प्रदेश आपके पास है, राजस्थान में जो स्थिति होती है एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी, उस हिसाब से नंबर आपके पास आ रहा है, वहां भी आपके परफॉर्मेंस काफी अच्छे हैं। ऐसी स्थिति में जो कुछ तर्क जो प्रदीप जी ने दिया, आखिरकार दिक्कत क्या है जब संघ लगातार संघ ने भी हरी झंडी दे दी है नरेंद्र मोदी के नाम की, तो आडवाणी जी नाराज क्यों है और क्या पार्टी उन्हें आगे भी मनाएगी या फिर अभी स्थिति इसी तरीके की बनी रहेगी जो पिछले कई महीनों से बनी हुई है?
धर्मराज जी देखिए, पार्टी में कहीं कोई नाराजगी नहीं है। रही बात जो आप कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में हमारा सुशासन था, हमने सरकार छत्तीसगढ़ में अच्छी चलाई, राजस्थान में वहाँ के कुशासन को जनता देख रही, दिल्ली के कुशासन को जनता देख रही, जिस तरह भ्रष्टाचार महंगाई चरम सीमा पर है, पूरा देश का आवाम इस तरह भारतीय जनता पार्टी के साथ आना चाहता है। और दूसरी बात रही कि कहीं भी पार्टी में किसी भी नेता को कोई किसी के साथ दिक्कत नहीं है, और ये फैसला पार्लियामेंट्री बोर्ड में तय होता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसमें आंतरिक लोकतंत्र है, और ये फैसले जो है पार्लियामेंट्री बोर्ड में जो हमारी सबसे बड़ी कमेटी है उसमें बैठ के फैसला होता है। और आप ये सब विरोधियों की या मीडिया जगत की उपज है कि फला नाराज है फला नाराज है, ऐसी कोई बात पार्टी में कहीं है ही नहीं है।
नहीं, आप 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 अगर आप इस बात से इनकार कर दीजिए कि लाल कृष्ण आडवाणी नाराज नहीं है, अगर वो नाराज नहीं होते तो गोवा अधिवेशन के बाद वो तमाम पदों से इस्तीफा नहीं देते। विकास के पास चलेंगे। विकास, यहां पर दिनेश लगातार ये बता रहे हैं कि पार्टी के अंदर कोई नाराजगी नहीं है, लोकतांत्रिक पार्टी है, सबको पता है, यहां पर किसी का नहीं चलता, पार्लियामेंट्री बोर्ड जो करती है वही अंतिम फैसला होता है, संघ का कुछ इसमें कोई संघ यहां पर हस्तक्षेप नहीं करता है। शायद आप भी मेरी तरह इनकी बातों से इत्तेफाक नहीं रखते होंगे।
युवा मोर्चा में बहुत अच्छा बड़ा दायित्व तो उनके पास है। और सीधी सी बात है कि कोई भी नेता अपनी पार्टी की अंदरूनी बात को कभी प्लेट, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं लाना चाहता है, तो वो ऐसा बोल रहे हैं, लेकिन स्थिति बिल्कुल इससे उलट है। अगर लाल कृष्ण आडवाणी नाराज नहीं है तो आखिर कारण क्या है कि राजनाथ सिंह को इतने पसीने बहाने पड़ रहे हैं? अगर लाल कृष्ण आडवाणी नाराज नहीं है तो क्या कारण है कि संघ के तमाम नेता लगातार कोशिश कर रहे हैं, फिर भी आडवाणी उनकी बात मानने को तैयार नहीं हो रहे हैं। मोहन राव भागवत से लेकर के और संघ के जितने पदाधिकारी हैं लगातार लाल कृष्ण आडवाणी के संपर्क में हैं, बीजेपी नेताओं के साथ उनकी बैठकें हुई। आगे भी मुझे ऐसा लगता है कि एक बैठक और होगी ही।
जी।
आज अगर राजनाथ सिंह की बात करें तो सबसे पहले नितिन गडकरी ने मुलाकात की थी, उसके बाद आडवाणी के राजनाथ सिंह आधे घंटे तक बैठक चली, कोई निष्कर्ष नहीं निकला।
जी।
उसके बाद वो जोशी, मुरली मनोहर जोशी के पास गए और आज शाम को वो सुषमा स्वराज के पास गए और लगभग एक घंटे तक राजनाथ और सुषमा स्वराज की बैठक चलती रही। देखिए, यहाँ बात नहीं है, बात बहुत सहज नहीं है। अगर देखा जाए पार्टी की स्थिति को, संघ ने अपनी मुहर लगा दी है और संघ ने अपने फरमान से बीजेपी को अवगत करा दिया है।
जी।
अब ऐसी स्थिति में राजनाथ सिंह अब व्यक्तिगत स्तर पे ये नहीं चाहते हैं कि जो मोदी को चुनाव प्रचार अभियान समिति का अध्यक्ष बनाया और जो विवाद उठ खड़ा हुआ, आडवाणी ने इस्तीफे दिए, वो उनके प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार की घोषणा होने के बाद भी वो पार्टी, वो, वो विवाद सामने आए, तो उसको पहले खत्म करना चाहते हैं।
जी। जी। जी विकास। चलिए विकास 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 एक छोटा सा जवाब मैं प्रदीप जी से ले लेता हूँ क्योंकि इन्हें जाना है, वक्त की थोड़ी कमी है। प्रदीप जी, जो स्थिति बन रही है बीजेपी के अंदर, आडवाणी मानने को तैयार नहीं, क्या आपको लगता है आखिरी बार संघ के किसी बड़े नाम को आगे किया जाएगा जो संघ प्रमुख खुद हो सकते हैं, जो लालकृष्ण आडवाणी से इस मुद्दे पर बातचीत करें?
नहीं, मुझे नहीं लगता। देखिए, संघ प्रमुख बात कर चुके हैं उनसे और भैया जी जोशी उनसे बात कर चुके हैं, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, दूसरे नेता उनसे मिलके बात कर चुके हैं।
जी।
तो उनको समझाने की, मनाने की जितनी कोशिशें होनी थी मुझे लगता है हो चुकी है। अब ये फैसला पूरी तरह से आडवाणी जी पर है कि वो कल क्या करते हैं। वो पार्टी उनकी रजामंदी और बिना रजामंदी दोनों हालत में कल ऐसा लगता है, अभी तक की जो स्थिति है उससे लगता है कि कल घोषणा करने जा रही है प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नरेंद्र मोदी को।
बिल्कुल, आडवाणी जी माने या ना माने, संघ ने मुहर लगा दी है, नरेंद्र मोदी ही आखिरी विकल्प हैं जो 2014 में भारतीय जनता पार्टी के नैया को पार कराएँगे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रदीप जी आपका चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो फिलहाल स्थिति लगातार इस तरीके की बनी हुई है कि लाख बीजेपी के नेता ये कह लें कि किसी तरीके की गुटबाजी नहीं है, एक लोकतांत्रिक पार्टी है, लोकतंत्र लोकतांत्रिक तरीके से चलती है। विकास के बाद दोबारा चलते हैं। विकास, क्या आप, आप भी इस चीज को मानेंगे कि कल कोई कोई बड़ी घोषणा हो सकती है 11 अशोका रोड से?
देखिए, तैयारी तो इसी बात की थी कि तेरह तारीख को इसकी घोषणा हो जाए, क्योंकि तेरह तारीख बीजेपी के इतिहास में अगर देखें तो काफ़ी अहम मायने रखता है, इसलिए तेरह तारीख के दिन को चुना गया था और बाज़ाब्ता वक्त भी निकाला गया था और जितने पार्लियामेंट्री बोर्ड के सदस्य हैं उन सबको कल दिल्ली में रहने के लिए भी कह दिया गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अभी तक उनको बैठक का वक्त नहीं बताया गया है, यानी स्थिति अभी तक सामान्य नहीं हो पाई है। अगर ये तय हो गया होता, आडवाणी मान गए होते, पूरा आडवाणी कैंप अगर समझ चुका होता तो उसका वक्त भी लोगों को बता दिया गया होता। तो अभी तक तो ये तय है कि बैठक होने वाली है और उम्मीद की जा रही है कल कोई बड़ा ऐलान हो सकता है।
जी
लेकिन जो पार्टी के अंदर की स्थिति है, अभी तक ये निर्णय नहीं हो पाया कि बैठक हम कब करें, कितने बजे करें, कौन-कौन से लोग उसमें शामिल होंगे। तो ऐसी स्थिति में जो पहले से खबरें आ रही हैं, जो खबरें चल रही हैं, उसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि कल ऐलान हो सकता है। लेकिन सवाल इस पे खड़ा है कि क्या कल पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक होगी और क्या उस बैठक में लालकृष्ण आडवाणी मौजूद रहेंगे, इसको लेकर ही संशय बरकरार है। इस पे जी।
बिल्कुल, क्योंकि हाँ विकास, जब तक पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक नहीं बैठेगी उसके बाद ही दुनिया को जताया जाएगा कि हम हमने अपने जो सर्वोच्च संस्था है हमारी पार्लियामेंट्री बोर्ड, उसकी हमने बैठक की और बैठक के बाद इसका हमने ऐलान किया। क्या एक छोटा जवाब आप दीजिएगा, उसके बाद मैं दिनेश जी के पास आऊँगा। अगर कल की बैठक में लाल कृष्ण आडवाणी नहीं आते हैं तो क्या उनके बगैर भी ऐलान किया जा सकता है?
देखिए, यहाँ दो चीज समझने वाली है कि संघ ने अपनी मुहर लगा दी है। जब पिछले सात और आठ तारीख को बीजेपी आरएसएस नेताओं के समन्वय समिति की बैठक हुई तो उसमें तय हो गया। उसके बाद संघ ने पूरी जिम्मेवारी राजनाथ सिंह को सौंप दी है कि कैसे करना है, किसे समझाना है, किस तरह करना है, राजनाथ सिंह फैसला ले। अब राजनाथ सिंह बतौर अध्यक्ष फैसला ले सकते हैं, लेकिन जैसा मैं पहले कह रहा था वो नहीं चाह रहे हैं कि ऐलान के बाद भी बीजेपी का विवाद सामने आए। लेकिन आप गोवा को याद करें कि लाख मान मनोवल के बाद जब एल के आडवाणी वहां नहीं पहुंचे, उसके बावजूद मोदी के नाम की घोषणा की गई।
जी
राजनाथ सिंह बतौर अध्यक्ष निर्णय लेके उन्होंने घोषणा की। अगर इस सबके बावजूद, क्योंकि संघ नहीं चाहता है कि विलंब हो और संघ के आगे किसी का चल नहीं पाता है, तो मैं ऐसा मानता हूं कि अगर आडवाणी नहीं मानते हैं, बैठक में नहीं आते हैं, तो राजनाथ सिंह के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है, उन्हें लालकृष्ण आडवाणी को दरकिनार कर किनारे कर घोषणा करनी पड़ेगी।
जी। चलिए, अभी केंद्र बिंदु में राजनाथ सिंह हैं, क्योंकि संघ की ओर से हरी झंडी मिलने के बाद अब सारी नजरें टिकी हुई हैं राजनाथ सिंह से, क्योंकि राजनाथ सिंह लगातार कसरत कर रहे हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते वो अपने विवेक का इस्तेमाल करके, अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके नरेंद्र मोदी के नाम का ऐलान कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दिनेश जी, यहाँ पर जो स्थिति बन रही है पार्टी के अंदर आपको ही पता है कि देश के अंदर जो बीजेपी के आम कार्यकर्ता हैं उनके अंदर नरेंद्र मोदी एक विकल्प के तौर पर सामने आए हैं। बिहार जैसे स्टेट से लोगों ने बतौर प्रधानमंत्री उनके नाम को एक प्रस्ताव भी पारित कर दिया, कई बड़े नेता खुलकर उनके नाम के को लेकर सामने आ रहे हैं। ऐसे स्थिति में आपको नहीं लगता कि इन लाल कृष्ण आडवाणी के नाराजगी के बाद भी कल जो बैठक होगी, अगर होती है, तो ऐसे में लाल कृष्ण आडवाणी की अनुपस्थिति में भी नरेंद्र मोदी के नाम पर मुहर लग जाएगी और उसका ऐलान किया जाएगा?
धर्मराज जी देखिए, सरकार जो है बहुमत से चलती है, पार्टी और संगठन जो है वो सहमत से चलती है।
बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी और दूसरे दलों में सिर्फ यही फर्क है ना कि हमारी पार्टी कोई लिमिटेड पार्टी तो है नहीं कि दूसरी पार्टियों की तरफ से वन मैन ऑर्गेनाइजेशन है, एक ने जो कह दिया वही मान लिया गया।
जी।
ये लोग छोटी बड़ी जितनी भी चीज़ें होती है, जो भी निर्णय होते हैं, वो आपस में बैठकर सलाह मशवरे से तय किए जाते हैं। उसमें छोटी बड़ी अगर किसी के साथ कोई दिक्कत है, ये तो सिस्टम में है ही है कि किसी बात पर आप सहमत नहीं हैं तो वहाँ सहमत बनाई जाएगी।
लेकिन दिनेश जी, इसी चीज, लेकिन इस चीज को लेकर आप पर आपके विपक्षी हमला भी करते हैं कि आपके यहाँ प्रधानमंत्री पद को लेकर कई दावेदार हैं, आप खुद आप खुद में लड़ रहे हैं।
नहीं, ये हमला नहीं करते हैं, ये तो विशेषता है पार्टी की। ये तो अच्छी बात है कि हमारे यहाँ कम से कम इतने लीडर तो हैं प्रधानमंत्री के योग्य, उनके यहाँ तो कोई लीडर ही नहीं है ना। दिक्कत उनके यहाँ कौन है, उनके यहाँ झगड़ा क्या है? उनके यहाँ एक आदमी है जो कह देगा उसको मानना है सबको। सिस्टम तो अगर लोकतांत्रिक पार्टी के अंदर सिस्टम है तो भारतीय जनता पार्टी में है, वो बैठ के ही निर्णय करेंगे ना।
लेकिन चलिए, आप आप जो आपके विपक्ष आप पर इस मुद्दे पर हमला करते हैं, आप उसे आप सकारात्मक तरीके से लेते हैं, लेकिन आप इस चीज को जरूर स्वीकार करेंगे कि जो स्थिति बन रही है इससे आपके आम कार्यकर्ता जो किसी दूर के राज्य में किसी गांव में बैठा है उस तक एक अच्छा मैसेज नहीं जा रहा है।
बिल्कुल।
नहीं, कार्यकर्ता समझदार है, कार्यकर्ता चाहता है अपने समय पर निर्णय होगा और आपको बताया जाएगा, कार्यकर्ता को भी बताया जाएगा। हाँ, ये जरूर है कि कार्यकर्ता चाहता, आज देश की जनता चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी जल्द से जल्द घोषणा करे, लेकिन समय आने पर उपयुक्त जब समय होगा तो पार्टी निर्णय करेगी, अपनी पार्लियामेंट्री बोर्ड में निर्णय करेगी, देश की जनता को बताया जाएगा, आपको बताया जाएगा, आपके माध्यम से देश की जनता को बताया जाएगा, कार्यकर्ता को बताया जाएगा।
जी। लेकिन वक्त की बात हो रही है, विकास के पास आऊंगा। विकास, लगातार बीजेपी, दिनेश जी भी कह रहे हैं कि वक्त पे बताया जाएगा। आखिरकार आप लगातार काफी लंबे वक्त से बीजेपी और उसकी पॉलिटिक्स को देख रहे हैं और समझ रहे हैं, आखिरकार वो वक्त कब आएगा जब बीजेपी के तमाम बड़े नेता ग्यारह अशोक रोड के उस प्रेस कॉन्फ्रेंस हॉल में खड़े हो जाएं, जहां लाल कृष्ण आडवाणी हो, नरेंद्र मोदी हो, सुषमा स्वराज हो, अरुण जेटली हो, और देश की जनता को बताया जाए कि नरेंद्र मोदी हमारे PM कैंडिडेट हैं।
ये देखिए, यहाँ जो दिनेश जी कह रहे हैं, ये ये बात बीजेपी के सभी तमाम नेता कहते हैं, चाहे वो अध्यक्ष हों या चाहे कोई बीजेपी का पदाधिकारी हो, चूंकि इसके अलावा और कोई दूसरा विकल्प नहीं बचता है इस बयान के अलावा कि हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड ने, बिल्कुल सही बात है कि बीजेपी की सर्वोच्च निर्णय लेने की इकाई पार्लियामेंट्री बोर्ड है और वही निर्णय लेता है। लेकिन इस बार जो पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक होगी उसमें गुणात्मक अंतर है। इस बार पार्लियामेंट्री बोर्ड जो कल प्रस्तावित है वो एक महज रस्म अदायगी के लिए निर्णय तो लिया जा चुका है, संघ ने अपना फरमान सुना दिया है और तमाम बीजेपी के नेता और कार्यकर्ता भी सहमत हैं।
जी।
सिर्फ एक आदमी की नाराजगी है, वो है लालकृष्ण आडवाणी और उनके साथ जुड़े हुए कुछ और नेता। बस उनकी नाराजगी को इसलिए दूर करना है कि मैसेज खराब न जाए।
जी।
बीजेपी बहुत परवाह नहीं कर रही है, इस बात को समझना होगा। लेकिन हम जैसा आपने कहा कि क्या सभी नेता खड़े होंगे, देखिए मौके की नजाकत को पार्टी के अध्यक्ष से लेकर के सभी कार्यकर्ता भांप रहे हैं। सभी कार्यकर्ताओं में मैसेज चला गया है, आम जनता में भी बीजेपी ये मैसेज देने में सफल रही है कि उनका प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार कौन है। लेकिन सबसे अहम सवाल है कि क्या उसके नाम की घोषणा कब करेंगे। तो अब बीजेपी के पास बहुत ज्यादा वक्त नहीं है, और भी अगर छोटे स्तर पर आए तो पार्टी अध्यक्ष राजनाथ सिंह के पास अब बहुत ज्यादा वक्त नहीं है, क्योंकि अब राजनाथ सिंह संघ को नाराज करना नहीं चाहेंगे। यही कारण है कि जो मुरली मनोहर जोशी पहले बिल्कुल मानने को तैयार नहीं थे, अब उनका सुर बदल गया। अब वो कहते हैं कि संघ के साथ हैं और पार्टी के निर्णय के, जो भी पार्टी निर्णय लेगी उस निर्णय के हम साथ हैं। लेकिन आडवाणी अभी भी नहीं माने हैं, चूंकि सही मायने में आडवाणी पार्टी के भीष्म पितामह है, सर्वोच्च नेता है और बीजेपी ये बिल्कुल नहीं चाह रही है कि उनकी नाराजगी फिर से सामने आए। लेकिन वक्त नहीं है राजनाथ सिंह को, यानी बीजेपी को घोषणा करनी ही पड़ेगी। बेशक वो तेरह तारीख को ना करें, तेईस तारीख को करें, लेकिन अब वो ऐसा नहीं कि दो महीने चार महीने इसको टाल दे और घोषणा ना करें, चूंकि कार्यकर्ता और पार्टी के जो दूसरे नेता हैं इस बात को बर्दाश्त नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पर आप सुशील मोदी के ट्वीट को ले सकते हैं, जिन्होंने आडवाणी जैसे व्यक्ति के ऊपर सवाल खड़े कर दिए कि वो देश के मिजाज को नहीं भांप रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं।
जी।
बिल्कुल यही बात लगातार जो हम चर्चा कर रहे हैं, जब जब कभी भी हमारी चर्चा होती है कि आखिरकार बीजेपी की ओर से पीएम उम्मीदवार के तौर पर नरेंद्र मोदी के नाम की औपचारिक ऐलान कब की जाएगी, तब घूम फिर कर जो कांटा है, हमारी जो सुई है आकर अटक जाती है। लाल कृष्ण आडवाणी पर जो विकास ने भी कहा कि तेरह तारीख नहीं तेईस तारीख, वक्त ज्यादा नहीं है, लेकिन वो तेरह या तेईस तारीख आखिरकार कब आएगी? दिनेश जी, यहां पर आप इस चीज को स्वीकार आपसे एक छोटा जवाब, डिप्लोमेटिक जवाब नहीं दीजिएगा। देश की जनता के अंदर ये मैसेज तो जरूर पहुंचाया जा रहा है बीजेपी की ओर से, और देश के कार्यकर्ता जो आपके देश के अंदर आपके कार्यकर्ता है वो नरेंद्र मोदी को अगले प्रधानमंत्री के तौर पर देख रहे हैं यानी?
देखिए, देश की जनता और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के अनुरूप ही फैसला होगा, लेकिन वो फैसला सर्वसम्मत से होगा और पार्लियामेंट्री बोर्ड में होगा। मैं सीधे सीधे जवाब दे रहा हूं,
नहीं, आपने जवाब नहीं दिया ना कि अब जो मैंने सीधे सीधे आपसे सीधा सवाल पूछा कि आखिरकार दे, देश के अंदर कहीं भी आप सोशल साइट्स को देख लीजिए, नरेंद्र मोदी के नाम की नाम की लगातार चर्चा हो रही है, लगातार बड़े बड़े नेता हैं, वो जो सुशील मोदी का जिक्र किया, मनोहर पर्रिकर ने गोवा में कहा था कि सही उम्मीदवार हैं, उनके नाम का की घोषणा की जानी चाहिए। आखिरकार घोषणा करने में समस्या क्या है?
कोई समस्या नहीं, बस उपयुक्त समय हो जाएगा, अपने आप घोषणा हो जाएगी, उसमें क्या दिक्कत थोड़ी कहीं आ रही है। पार्टी में सब सहमति है, आपस में बैठेंगे, जिस दिन पार्लियामेंट्री बोर्ड बैठेगा उस दिन फैसला कर लेगा मिलजुल कर, और देश की जनता को, कार्यकर्ता को, आपको, हमको, सबको बता दिया जाएगा। इसमें कहीं कोई दिक्कत थोड़ी है। दिक्कत तो विरोधी पार्टियों की है और कुछ लोगों को है जो इस तरह से हवा क्रिएट करते हैं, जिनके पास कोई मुद्दा नहीं है। आज भारतीय जनता पार्टी से इतनी लोग, अन्य पार्टियां इतनी घबराई हुई हैं कि उनको कुछ समझ में नहीं आए क्या करें। तो इस तरह से
भारतीय भारतीय जनता पार्टी से घबराई हुई है दूसरे दूसरी दल या नरेंद्र मोदी के नाम से घबराई हुई है?
नरेंद्र मोदी भी तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, भारतीय जनता पार्टी के दल से मुख्यमंत्री हैं। तो जितने भी काम हैं, नो डाउट आज सबसे लोकप्रिय नेता हमारे नरेंद्र मोदी हैं, इसको कौन डिनाई कर रहा है? अगर पार्टी उनके नाम की घोषणा करेगी तो उसमें दिक्कत किसको क्या है? लेकिन ये जो भी निर्णय होगा सर्वसम्मति से होगा।
बीजेपी के लोह पुरुष को दिक्कत है?
नहीं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। ये हमको, आपको यहां बैठ के लग रहा होगा दिक्कत है, लेकिन हमको लगता है किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आप देखिएगा जिस दिन बैठक होगी उस दिन सब सामने आ जाएगा, उसमें क्या दिक्कत है।
कल जो प्रस्तावित बैठक है वो बैठक होगी या नहीं?
अभी तक तो इस तरह की बैठक की कोई जानकारी हम सबको बहरहाल नहीं है।
चलिए विकास, आपने भी सुना जो दिनेश जी कह रहे हैं, इस तरीके बीजेपी के तमाम नेता इस तरीके की बात करते हैं कि कोई झगड़ा नहीं है, मीडिया हाइप दे रहा है, विपक्षी हमला कर रहे हैं, हम उसे सकारात्मक तौर पर लेते हैं, कई सारे हमारे पास प्रधानमंत्री उम्मीदवार नहीं है, सही वक्त आएगा तो हम बताएंगे, पिछले एक साल से वो सही वक्त अब तक नहीं आया है। यानी ये जो झगड़ा है, भले दिनेश जी जैसे और जो जितने हमारे बीजेपी के मित्र हैं नहीं स्वीकार बात को कहेंगे कि झगड़ा है, लेकिन जो झगड़ा है वो अपने प्रचंड फॉर्म पे है।
बिल्कुल सही कहा आपने, और दिनेश जी नहीं, कोई बीजेपी का कोई भी नेता इस बात को स्वीकार नहीं करेगा। और मुझे लगता है किसी भी राजनीतिक पार्टी का कोई कार्यकर्ता होगा तो अपने अंदरूनी कलह को पब्लिक फोरम पे कभी स्वीकार नहीं करेगा, यानी चौके को चौराहे पे नहीं लाएगा। लेकिन हालात इससे बिल्कुल उलट हैं। अगर आप देखें, खास तौर पे देखें तो आप अभी की बात नहीं है, लालकृष्ण आडवाणी जब नरेंद्र मोदी, अगर पीछे के इतिहास पे जाएं, अगर दो साल पहले से अगर हम शुरू करें तो जब नरेंद्र मोदी के नाम का पहली बार प्रस्ताव आया था तो उसी वक्त आडवाणी का तेवर तल्ख हो गया था, उस वक्त नहीं, उसी वक्त उन्होंने अपना फरमान सुना दिया था। और अगर आज की हम बात करें तो आज भी उसी तरीके से वो अपनी बयान पे कायम है।
जी
और अब जो मनाने समझाने का दौर है वो लगभग खत्म हो चुका है, क्योंकि सभी लोग एक दूसरे से मिल चुके हैं, अपनी बात रख चुके हैं। और लालकृष्ण आडवाणी के एक लाइन का ही उत्तर होता है कि हमने अपनी भावना से और अपनी बातों से पार्टी को और संघ को अवगत करा दिया है।
जी
क्योंकि उनकी अब दलील यह है कि जब गोवा कार्यकारिणी के बाद जो संकट आया था तो उस समय संघ की तरफ से, बीजेपी की तरफ से आडवाणी को भरोसा दिया गया था कि आपकी बात को माना जाएगा।
जी चलिए विकास, एक विकास, वक्त की कमी, छोटा सा जवाब दिनेश जी आपसे चाहेंगे। चार राज्यों में चुनाव होने हैं, बहुत कम वक्त बचा है, ऐसे में आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जो बड़े नेता हैं इस नुरा कुश्ती में लगे हैं, इस झगड़े में फंसे हुए हैं, आपको नहीं लगता आप लोग की जो तैयारी है, जो प्रचार है, उस पर इसका असर पड़ रहा है? छोटा जवाब।
कहीं से कोई असर नहीं पड़ रहा है। आप देख रहे हैं काम हो रहा है। अभी आपने देखा कितनी बड़ी रैली छत्तीसगढ़ में हुई, अभी आपने देखा राजस्थान में कितनी बड़ी रैली हुई, अभी आप 25 तारीख को देखेंगे कि मध्य प्रदेश में बड़ी रैली हो रही है। एक तरफ संगठन अपना काम कर रहा है, इतना बड़ा संगठन काम है, संगठन का ही काम है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। समय की अनुकूलता के हिसाब से अपना काम हो रहा है, समय की अनुकूलता के हिसाब से प्रधानमंत्री पद की घोषणा भी की जाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया दिनेश जी आपका हमारे साथ पूरी चर्चा में जुड़ने के लिए। विकास, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिलहाल बीजेपी का कोई भी नेता इस बात को स्वीकार नहीं करेगा कि नरेंद्र मोदी को लेकर बीजेपी के अंदर कोई झगड़ा है और कल बीजेपी के पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक होनी है, बैठक होगी या नहीं उस पर भी अभी संशय है। इंतजार करना होगा कल तक का कि आखिरकार कल अगर बैठक होती है तो क्या बैठक के बाद नरेंद्र मोदी के नाम पर औपचारिक मुहर लग पाएगी। तो आज के हमारे इस खास बहस में अभी बस इतना ही।